Okay, so friend, here I am going to, uh, solve few of the questions. तो सबसे पहले क्वेश्चंस आपके सामने दिख रहा होगा स्क्रीन में कि एक Charge है जो प्लेस्ड किया गया है centre of the lining joining two equal charges Q, capital Q, दो इक्वल चार्जेस हमने कैपिटल क्यू का ले लिया है और उसको ज्वाइन करते हुए एक लाइन हमने बना दिया, ठीक है। और इसके बीच का जो डिस्टेंस है, सपोज that कि आर एक डिस्टेंस है और इसके सेंटर पे point charge Q small Q रख दिया गया है, डिस्टेंस है इनके बीच का आर बाई टू, राइट। अब आपको बताना है कि ये सिस्टम जो है तीनों चार्जेस का वो इक्विलिब्रियम में होना चाहिए, इक्विलिब्रियम में होना चाहिए तो क्यू जो है स्मॉल क्यू का वैल्यू क्या होगा, तो कैसे निकालेंगे इसके लिए आपको क्या करना होगा, कॉन्सेप्ट क्या होता है इक्विलिब्रियम का, आपको ये पता है कि अगर इसके लिए आपको इक्विलिब्रियम होना अगर चाहिए तो इसका मतलब है कि जो नेट फोर्स होना है, नेट फोर्स इक्विलिब्रियम के लिए नेट फोर्स जीरो होना चाहिए, ठीक है। नेट फोर्स जो होना चाहिए वो जीरो, इसको मैं ठीक कर लेता हूँ, नेट फोर्स, ठीक है। तो नेट फोर्स के लिए आपका वैल्यू होना चाहिए कितना, जीरो। तो कोई भी एक Charge उठाइए, उस पर फोर्स कैलकुलेट कीजिए और टोटल जो फोर्स है उसका वैल्यू आना चाहिए जीरो, नेट फोर्स होना चाहिए जीरो। तो लेट अस फाइंड आउट कि फोर्स जो है वो कितना है कैपिटल क्यू पे। तो कैपिटल क्यू पे एक स्मॉल क्यू के वजह से और एक ठीक अपोजिट में भी कैपिटल क्यू है उसके वजह से दो फोर्सेस होंगे, तो दोनों फोर्सेस का वैल्यू आपको यहाँ पे बताना है और उसको फिर फाइंड आउट करना है, इक्वेट करना है, ठीक है। तो पहले वाले के लिए और स्मॉल क्यू वाले के लिए दोनों का वैल्यू मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे, देखिए। तो वन बाई फोर पाई है ना, epsilon naught capital Q small Q upon जो डिस्टेंस था वो था आर बाई टू का whole square plus one by four pi epsilon naught Q square upon yes R square. अब इसको आपको इक्वेट करना है जीरो से, ठीक है। सॉल्व करेंगे सिंपली, हम लोग आगे इसको बढ़ेंगे। तो यहाँ पे one by four pi epsilon naught common आ गया, क्यू आप कॉमन ले लीजिएगा, ठीक है। तो कैपिटल क्यू भी इसमें कॉमन हो जाएगा और इक्वल टू आप इक्वेट कर सकते हो, वो भी ऑप्शन है आपके सामने। तो आप कैंसिल आउट करेंगे जब, तो आपके पास सारा वैल्यू कैंसिल आउट होकर के क्या बच जाएगा, four Q is equal to capital Q, लेकिन साइन देना मत भूलिएगा माइनस क्यू। तो ये वैल्यू आ गया small Q is equal to minus capital Q by four. तो आपको समझ में आ गया होगा आई थिंक। तो ऑप्शन देखिए कौन सा है, ऑप्शन है ए नंबर, ठीक है, डन, ओके। बहुत आसान क्वेश्चन था, नीट 2013 में आया हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं हम लोग।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग ले रहे हैं, नीट 2013 में आया हुआ ये सवाल है। ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या है कि दो पिथ बॉल है जो सेपरेटेड है और टाइड है स्ट्रिंग से, ठीक है, मासलेस स्ट्रिंग से। इनकी बीच की दूरी दे रखी है आर, ठीक है, स्मॉल are. और ये जो डिस्टेंस है, अगर आप देखें कि जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो वाई है, या हाइट कह सकते हो वाई है। अब क्या किया गया है, जो हैंगिंग पोजीशन है इसको थोड़ा नीचे कर दिया गया है, यानी ये थोड़ा नीचे करने का मतलब कितना नीचे किया गया, वाई बाई टू पोजीशन तक इसको हैंग कर दिया गया है। वाई बाई टू पोजीशन में हैंग करना से आर की ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, आर क्या होगा, ये निकालना है आपको, ठीक है। तो वाई बाई टू पे कर दिया गया है, लेकिन आपको आर निकालना है कि आर जो है वो क्या होगा। अब मैं इसको नाम आर डैश दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये आर डैश का वैल्यू आपको फाइंड आउट करना है, और दोनों ही चार्जेस क्या हैं, इक्वल है, राइट। तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, नीट 2013 में आप इसको देखे हैं, इसको सॉल्व भी किया होगा आप लोगों ने आई थिंक। तो जल्दी से इसको बनाइए फटाफट। ऑप्शंस में लिख देता हूँ यहाँ पे बगल में, ठीक है, ऑप्शंस में यहाँ पे नोट डाउन कर दे रहा हूँ। पहला ऑप्शन है R dash is equal to two R by root three, दूसरा ऑप्शन है कि R dash is equal to R by three, तीसरा ऑप्शन है कि R dash is equal to one by root two का होल स्क्वायर इंटू आर कर सकते हो ब्रैकेट में, है ना, and R dash is equal to R by cube root of two, cube root of two, ठीक है, ये क्यूब रूट है, क्यूब रूट ऑफ टू। तो जल्दी से बताइए फाइंड आउट करके आंसर क्या है आपका। नाउ अब ये आपको समझ में आ गया होगा इसको सॉल्व कैसे करते हैं। इसको सॉल्व करना है कि एक पिथ बॉल को आप ले लेंगे, उसके ऊपर क्या-क्या फोर्सेस लग रहे हैं उसको निकाल लें, उसके बाद उसका वेक्टर ले लें, यानी कि रिजॉल्यूशन करें उसको। रिजॉल्व करके कंपोनेंट करने के बाद उसमें देखना ये है कि कौन सा इक्वल किसके है। जैसे कि मैंने पहला फोर्स जो लिया, दूसरे वाले पिथ बॉल ने इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगाया होगा तो अपोजिट डायरेक्शन में एफ दिखाया मैंने, नीचे की तरफ एम जी और यहाँ पे टेंशन है आपका कैपिटल टी, ठीक है, टेंशन भी तो लग रहा होगा ना बच्चा, थ्रेड है तो। तो ये वैल्यू सबने हमने लिखा है और ये एंगल है थीटा। अब थीटा एंगल है तो टेंशन तो रिजॉल्व होगा, टेंशन रिजॉल्व होगा तो थीटा एंगल जिधर होगा उसी तरफ में आप अगर जो कंपोनेंट लिखेंगे वो कंपोनेंट हो जाएगा टी कॉस थीटा। जिस तरफ आपका टेंशन है, जिस तरफ आपका एंगल है, उस तरफ आप जानते हो कि कंपोनेंट लेते हैं तो टी कॉस थीटा कंपोनेंट होता है और अपोजिट वाले को टी साइन थीटा नाम देते हैं, राइट। तो ये मैंने रेड कलर से टी साइन थीटा लिखा है और ठीक ऊपर में आपका जो है, जो एंगल के साथ में बन रहा है कंपोनेंट, वो एंगल का कंपोनेंट जो होगा वो टी कॉस थीटा होगा। तो आप यहाँ देख सकते हो कि इक्विलिब्रियम पोजीशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे टी कॉस थीटा किसके इक्वल आएगा, T cos theta will be equal to M G and T sine theta किसके इक्वल आएगा बच्चा, तो टी साइन थीटा इक्वल आएगा एफ के। ओके, जब आप इसको डिवाइड दीजिएगा तो आप इसको साइन बाई कॉस कर, करते हैं, यानी कि इक्वेशन टू बाई इक्वेशन वन करो। ऐसा करो कि इक्वेशन टू इसको दे दो, इक्वेशन वन इसको दे दो और इक्वेशन टू बाई इक्वेशन वन कर दो। जब इक्वेशन टू बाई इक्वेशन वन कर देंगे तो ये फटाफट से सॉल्व करने के बाद आपको आ जाएगा टेन थीटा, है ना, साइन बाई कॉस होगा, यानी tan theta is equal to, okay इसको लिख दे रहा हूँ मैं, sine theta by cos theta, that is tan theta, and tan theta will be equal to F by M G, right, F by M G आएगा। ओके, तो ये आपका वैल्यू आ गया एफ बाई एम जी। अब यहाँ से हम लोगों को क्या करना है कि जो एफ का वैल्यू है वो लिखना है और एम जी का वैल्यू लिखना है। तो एफ की वैल्यू हमें लेनी होगी, ठीक है। साथ में ये समझ लीजिए कि जो ट्रायंगल बन रहा है, मैंने जो आपको रेड कलर का ट्रायंगल दिखाया, उसके अंदर में टेन थीटा का वैल्यू कितना होगा, परपेंडिकुलर बाई बेस। तो यहाँ पे टेन थीटा का वैल्यू परपेंडिकुलर यानी कि बी एम, तो बी एम जो दूरी है वो आर बाई टू है, है ना, और इसके साथ परपेंडिकुलर कौन सा है, परपेंडिकुलर कौन सा है, तो ये डिस्टेंस है वाई, यानी आर बाई टू वाई हो जाएगा, राइट। इसको मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, नेक्स्ट पेज में इसको लिखते हैं। ओके, सो नेक्स्ट पेज में इसको हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं, क्या है बातें। So tan theta is equal to F by M G हमने जो लिखा है, साथ में इसका हम लोगों ने क्या किया, आर बाई टू, है ना, right, R by two by Y, यही था। फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ, ये जो दूरी है वो टोटल आर है, तो इसका हाफ ये आर बाई टू हुआ, और ये जो डिस्टेंस परपेंडिकुलर डिस्टेंस है तो ये वाई है। आपको पता है tan theta is equal to perpendicular by base होता है, तो ठीक वैसे ही मैंने R by two by Y लिखा है, राइट। तो ये हमने वैल्यू यहाँ पुट करना शुरू किया कि एफ का वैल्यू हो जाएगा one by four pi epsilon naught Q का होल स्क्वायर, क्योंकि दोनों चार्जेस इक्वल थे, and distance between them is R square. Now M G तो नीचे रहेगा, एम जी का एज इट इज हम लोग वैल्यू रख देंगे, कुछ करना है नहीं उसको। यहाँ पे आर बाई टू और नीचे में वाई था। ओके, अब यही कंडीशन, यही सिचुएशन वहाँ भी अराइज होगा जब आपने जो, आ, हाफ वे में पुट किया था, जब आपने जो टाइंग अप पोजीशन है वाई बाई टू पे कर दिया, तो वहाँ भी तो यही सिचुएशन, यही अराइज होगा ना कंडीशन। तो बस हम वैल्यू वहाँ पे चेंज करेंगे, टेन थीटा का जो वैल्यू होगा वो बदल जाएगा, राइट, वो बदल जाएगा। अब यहाँ पे हम लोग क्या करने वाले हैं दिखाता हूँ मैं आपको। ये आर डैश जो हम लोग को टोटल था वो आर डैश, वो आर डैश बाई टू हो जाएगा, है ना, आर डैश बाई टू। तो केवल आर डैश बाई टू ही चेंज होने वाला है और वाई की जगह हम लोग वाई बाई टू लिखेंगे। तो चलिए इसको लिखते हैं, फॉलो अप करते हैं। सेकेंड वाले कंडीशन में क्या होगा वैल्यू, तो tan theta is equal to हो जाएगा one by four pi epsilon naught, है ना। यहाँ पे आप one by four pi epsilon naught लिख सकते हो, चलो बाद में लिख लेते हैं अगर।
है ना, क्योंकि यहाँ पे भी डिस्टेंस तो दोनों के बीच में चेंज हो रहा है ना, तो हम एफ तो रख नहीं सकते, तो इसलिए एफ डैश कर दिया। अब ये आर डैश बाई टू और नीचे में वाई बाई टू, ठीक है, क्योंकि यहाँ वाई जो था वो अब वाई बाई टू हो गया है, ठीक है। अब क्या करना है बच्चा, ध्यान से समझिएगा, बहुत अच्छे से क्वेश्चन यहाँ पे प्रिपेयर कर रहे हैं वन बाई वन। दोनों इक्वेशन को कंपेयर कीजिएगा और सॉल्व कीजिएगा जब, तो यहाँ पे भी एफ डैश का वैल्यू जब रखोगे तो एफ डैश में कुछ चेंज नहीं आएगा, बस आर डैश स्क्वायर हो जाएगा, आर डैश स्क्वायर हो जाएगा और कुछ नहीं आएगा, बदलाव कुछ नहीं होगा, आर डैश का स्क्वायर हो जाएगा। अब नीचे एम जी एम जी रहा, जो भी था वही होगा, मास तो बदला है नहीं। नीचे अब आपके पास क्या उधर साइड बच गया, आर डैश बाई टू और नीचे वाई बाई टू, तो कट करके हो जाएगा R dash by Y. Cancel कर लो इक्वेशन जो आपने दिया है, थर्ड इक्वेशन जो नाम दिया है ना, अभी इसको कर लो और डिवाइड कर दो। किसको किसको डिवाइड कर दो बच्चा, तो टू को डिवाइड कर दो फोर से, टू को डिवाइड कर दो फोर से। तो फोर से डिवाइड जब करते हैं ना, तो आप देखो दोनों साइड जब डिवाइड करोगे तो आपका कट जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, बहुत सारा वैल्यू कट जाएगा। करके देखो आप, जब आप कर लेंगे इसको पूरा कटिंग आउट तो आपका क्या आएगा, नेक्स्ट पेज में ले चलता हूँ मैं। ओके, नेक्स्ट पेज में आप देखो, इससे पहले आप यहीं पे कैंसिल आउट करो, one by four pi epsilon cut जाएगा, क्यू स्क्वायर कट जाएगा, साथ में एम जी एम जी कट जाएगा, है ना, आर अपॉन वाई जो है, आर डैश नहीं कटेगा, सॉरी आर डैश मैंने काट दिया ना गलती, तो ये आपका है आर डैश नहीं कटने वाला, वाई कटेगा। ओके, बच गया इधर साइड में one by R square upon one by R dash का square, one by R dash का स्क्वायर, ठीक है, लिखता हूँ मैं इसको और उस तरफ मैं इसको रेक्टिफाई कर लेता हूँ, ये आर आपका नहीं कटने वाला, सॉरी, तो ये R upon R by two upon R dash, R by two upon R dash, Y Y cancel out हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, आर डैश। अब ये वाई कैंसिल कर सकते हो आप, ठीक है, वाई कैंसिल कर सकते हो ना। ओके, तो अब इसको सॉल्व कर लें यहाँ पे, तो लिखने वाले हम लोग क्या कि आर स्क्वायर ऊपर चला जाएगा, आर डैश का स्क्वायर, और नीचे आर स्क्वायर हो गया। इधर साइड में आपके पास बचा R by two Y into Y by R dash, Y Y अभी अभी कैंसिल कर देते हैं। तो आप क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिएगा तो R cube is equal to R dash का होल क्यूब हो जाएगा और साथ में मल्टीप्लाई में टू रहेगा, साथ में मल्टीप्लाई में टू रहेगा। तो आर डैश की वैल्यू आपको निकालनी थी, तो आर डैश की वैल्यू क्या हो जाएगी बच्चा, तो आर डैश की वैल्यू हो जाएगी, चलिए आर डैश की वैल्यू आप लोगों को लिखाता हूँ मैं। तो आर डैश का वैल्यू जो निकालना है तो आपने आर क्यूब को डिवाइड देना होगा टू से और उसका क्या लेना होगा, क्यूब रूट। जब आप आर क्यूब का क्यूब रूट लीजिएगा तो आर हो जाएगा, है ना, आर क्यूब का क्यूब रूट कीजिएगा तो आर, और नीचे में टू का क्यूब रूट करना होगा, है ना, टू का क्यूब रूट। आप देखो ये ऑप्शन था क्या, ये ऑप्शन था क्या, आप मैच करके देखो, शुरू में जो क्वेश्चन लिखा था मैंने, तो यहाँ पे आप देखो कि ये जो ऑप्शन है, ऑप्शन कौन सा दिख रहा है आपको, डी ऑप्शन, राइट। तो ये डी ऑप्शन आपका सही हो गया। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये पूरी तरह से मैंने आपको समझाया है, क्लियर कर दिया होगा कैसे बनाना होगा। सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, वेक्टर सारे को दिखाना है और सभी को रिजॉल्व करना है, टेन थीटा लेना है, टेन थीटा को सॉल्व कर लेना है। इसके अलावा और कुछ भी नहीं करना है बच्चा, इक्विलिब्रियम पे कंडीशन ला करके सॉल्व करना है, ठीक है। तो I hope ये पूरा क्वेश्चन क्लियर होगा। सिमिलर क्वेश्चन एक और हम लोग इसी तरह से आपको एक वर्क दे रहे हैं, होमवर्क, ठीक है। एक इसी तरह का क्वेश्चन है आपका, नीट 2016 में आया हुआ ये सवाल है। तो इसको हम लोग आपको ये वर्क दे रहे हैं होमवर्क के तौर पे, ठीक है। इसी तरह का क्वेश्चन है, बिल्कुल इसी तरह से आपको बनाना है और ज़्यादा टफ नहीं है। देखिए क्या कंडीशन था। तो इसमें भी दो पिथ बॉल थे, ठीक है। Charge कैरी कर रखा था क्यू, डिस्टेंस था सेपरेशन का, ओके, डिस्टेंस सेपरेशन का था वो आर था, ओके, डिस्टेंस सेपरेशन का था वो आर, लेंथ ऑफ स्ट्रिंग जो इससे वो टाइट था वो एल था, ठीक है। सॉरी, डिस्टेंस सेपरेशन का डी दिया हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन में अभी डी दे रखा है और डी जो है वो काफ़ी छोटा है as compare to the length of the string L से, ठीक है। ये भी कंडीशन दे रखा है उस क्वेश्चन में। अब क्या करना है बच्चों, क्वेश्चन में एक ट्विस्ट ये है कि आपका कंडीशन ये दे रखा है कि जो पीथ बॉल से Charge है वो लीक होना शुरू हो रहा है, ठीक है, लीक कर रहा है Charge. अब as the charges is leaking, so उनके जो Charge होंगे वो कम हो रहे होंगे। Charge अगर लीक हो रहा है तो Charge लीक होने से इसके अंदर का जो मैग्नीट्यूड है Charge का वो कम हो रहा होगा। कम होने से इनके बीच में क्या हो रहा होगा, अब ये आपस में एक दूसरे के क्लोज आ रहे होंगे, रिपल्सन कम पड़ रहा होगा, फोर्स ऑफ रिपल्सन कम हो रहा होगा, तो ये दोनों एक दूसरे के करीब आएंगे। अब करीब आने से इनके बीच का जो अप्रोचिंग ऑफ अप्रोचिंग डिस्टेंस है उसको हम लोग लेट सपोज कर रहे हैं एक्स। कितने से ये अप्रोच कर रहा है, एक्स अप्रोच कर रहा है डिस्टेंस, ठीक है। यानी वेलोसिटी अगर हम बोलें तो वेलोसिटी अप्रोचिंग वेलोसिटी we है, वेलोसिटी अप्रोचिंग क्या है, वी है। आपको क्या फाइंड आउट करना है कि ये जो वी है ना, ये वी जो है वो क्या, कि, इसके एक्स के साथ, यानी जो डिस्टेंस अप्रोचिंग डिस्टेंस उसके साथ कैसे प्रोपोर्शनल है, वी और एक्स के बीच का आपको रिलेशन फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है नीट 2016 का क्वेश्चन निकाल करके आप पढ़ भी सकते हो खुद से, सारे क्वेश्चंस वहाँ पे आपके पास अवेलेबल भी हैं। तो ये वैल्यू आपको निकालना है कि v is how related to x। Options हैं v directly proportional to x की power minus half, v directly proportional to x की पावर माइनस वन, या v directly proportional to x की पावर में हाफ, या v directly proportional to x। ये चार ऑप्शन है बच्चा। I hope आसानी से सॉल्व कर लोगे आप लोग। ठीक वैसे ही जैसे पीछे क्वेश्चन में मैंने बताया उसी तरह सॉल्व करना है, कुछ करना नहीं है इसमें। फोर्स बताना है एक तरफ, एक तरफ वजन लगाना है, वेट नीचे और टेंशन। फिर आपको धीरे धीरे आपको रिजॉल्व करना है और इक्विलिब्रियम पोजीशन पे सारा वैल्यू लेकर के कंडीशन को सॉल्व कर लेना है, ठीक है। आपको आपका एम होना चाहिए कि जो x है वो उसको निकाल लें v के रेस्पेक्ट में। चलो।